Hello friends, welcome और welcome back to my channel. तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं कुछ इंपॉर्टेंट आपके क्वेश्चंस, कंडीशन बेस्ड क्वेश्चन या आपके साथ सिचुएशन बेस्ड क्वेश्चंस हैं आपके नर्सिंग एप्टीट्यूड के, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है और बहुत ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है कि आपके नर्सिंग एप्टीट्यूड में पूछे जाएंगे। भले ही वो आपका एग्जाम Uttarakhand BSc Nursing का हो, ABVMU, KGMU या फिर आपका AMU, SGPGI, कोई भी आपका एग्जाम हो, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, कहीं भी स्किप मत करना। और अगर चैनल पर नए हो तो इसको सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में आने वाले कोई भी नए अपडेट्स हो उसका नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो। और अब तक आपने मेरी पुरानी वीडियोज़ को नहीं देखा है तो जाओ जा करके देखो। Nursing aptitude, English, physics, chemistry, biology सबकी पूरी आपकी प्लेलिस्ट पड़ी है। मैंने बहुत सारे आपके लेक्चर सीरीज़ कराई हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस प्रैक्टिस कराए हैं, तो उनको भी जा करके देख लो। तो आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, which of the following instrument is used by the doctors to create an image of internal body structures? यानी कि आपके एक्सटर्नल बॉडी स्ट्रक्चर्स तो आपके दिख जाते हैं कि आपके ये फिंगर्स हैं, या आपके हेयर्स हैं, या आपके मतलब लेग्स हैं, ये सब दिख जाते हैं। लेकिन जो इंटरनल बॉडी स्ट्रक्चर्स जो हमारे इंटरनल में है वो कैसे दिखेंगे? तो डॉक्टर्स उसके लिए क्या इंस्ट्रूमेंट यूज़ करते हैं कि आपकी उनकी इमेज बन जाए। तो फर्स्ट है आपका स्टेथोस्कोप, बी है आपका ऑटोस्कोप, सी है आपका अल्ट्रासाउंड, डी है आपका ग्लूकोमीटर। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वह है आपका अल्ट्रासाउंड। अल्ट्रासाउंड एक आपका ऐसा प्रोसीजर है कि उसमें एक इंस्ट्रूमेंट्स यूज़ किए जाते हैं जिससे आपकी जो बॉडी के इंटरनल स्ट्रक्चर्स होते हैं उनकी इमेजेस बन जाती हैं। देखा होगा आपने, डॉक्टर्स आपको प्रिस्क्राइब करते हैं होल अबडोमेन का अल्ट्रासाउंड करा के लाना है आपको, यूएसजी शॉर्ट फॉर्म में लिख देते हैं। तो आपका क्या है, इसे इंटरनल बॉडी स्ट्रक्चर्स की इमेजेस बन जाती हैं। Next question, which of the following instrument is used by the doctors to measure out doses of liquid, especially in children? हम कभी भी मतलब किसी को भी डॉक्टर जब दवा प्रिस्क्राइब करते हैं, आपके मेडिसिन प्रिस्क्राइब करते हैं, तो वो आपको एक डोज के फॉर्म में देते हैं। ऐसे नहीं कि आपको कुछ भी बोल देंगे जाओ इतनी जा करके ये ले लो। पीसीएम भी देंगे तो उसकी डोज होगी आपकी। आपको डोलो दी जाती है अगर तो उसकी भी डोज सिक्स फिफ्टी एम जी या फिर कितने एम जी की आपको लेनी है वो प्रिस्क्राइब होती है। उसी तरीके से जो बच्चों में आपको जब दवा दी जाती है लिक्विड, तो वो आपसे कैसे करके मेजर करी जाती है, तो आपके किस इंस्ट्रूमेंट का यूज़ किया जाता है वो पूछा गया है आपसे यहाँ पे। फर्स्ट है आपका नोजल, बी है ग्लूकोमीटर, सी है ड्रॉपर, डी है नेबुलाइजर। तो करेक्ट आंसर है ड्रॉपर, क्योंकि बच्चों को जब भी मेडिसिन दी जाती है लिक्विड वाली तो वो ड्रॉपर की हेल्प से दी जाती है। डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं कि इतनी ड्रॉप्स आपको देनी है, तो इतनी ड्रॉप्स हम बच्चों को देते हैं। Next question, the instrument use to assist और carry out the mechanical act of inspiration and expiration so the non respiring patient can breathe properly in the life support system is. आपसे कहा गया है कि किस इंस्ट्रूमेंट का यूज़ किया जाता है हेल्प करने के लिए कोई ऐसा पेशेंट है आपके पास में जो खुद से ब्रीथ नहीं कर पा रहा है, जो खुद से रेस्पायर नहीं कर पा रहा है ठीक से, तो उसको आपको क्या है मैकेनिकली आर्टिफिशियली आपको उसको इंस्पायर एक्सपायर कराना है। तो आपके लिए आप कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज़ करोगे, क्योंकि आप वो आपका जो है बेसिक लाइफ सपोर्ट में भी आता है, ठीक है। वो कौन सा आपका इंस्ट्रूमेंट है जो आप यूज़ करोगे मैकेनिकली उसको वेंटिलेशन प्रोवाइड करने के लिए। तो आपके ऑप्शन हैं, फर्स्ट है ईसीजी, बी है आपका एमआरआई, सी है आपका ईसीटी और डी है आपका वेंटिलेटर। तो आपने कभी भी देखा होगा कि किसी की अगर ऐसी कंडीशन होती है कि वो खुद से जो है आपका रिस्पायर नहीं कर पा रहा है, उसको हम अगर आर्टिफिशियली ब्रीथ करा रहे हैं तो वहाँ पे हम किसकी हेल्प लेते हैं, वेंटिलेटर की। कहते हैं कि पेशेंट हमारा क्या है, वेंटिलेटर पे है, ठीक है। Next question, a medical instrument use to correct और balance the heart rate and rhythm is. एक ऐसा मेडिकल इंस्ट्रूमेंट जिसको यूज़ किया जाता है करेक्ट करने के लिए, बैलेंस करने के लिए आपके हार्ट के रेट को और रिदम को, वो क्या है। फर्स्ट है आपका ईईजी, बी है आपका ईसीजी, सी है आपका पेसमेकर, डी है आपका एमआरआई। तो जो करेक्ट आंसर है इसमें आपका वो क्या है, ऑप्शन नंबर सी, पेसमेकर। या फर्स्ट ईयर में जाके भी पढ़ोगे सारी चीज़ें, लेकिन ये आपकी बेसिक है, ये आपको आनी चाहिए क्योंकि आप नर्सिंग का एंट्रेंस देने वाले हो। Next question, an emergency life saving procedure perform when the heart stop breathe is known as. आपके से कहा गया कि इमरजेंसी लाइफ सेविंग प्रोसीजर है जो परफॉर्म किया जाता है जब आपका हार्ट स्टॉप हो गया है, वो ब्रीथ नहीं कर रहा है, वो रुक चुका है। तो फर्स्ट है आपका ईसीजी, बी है आपका ईईजी, सी है आपका सीपीआर, डी है आपका इको। तो आपका करेक्ट आंसर है सीपीआर। आपका सीपीआर जो ऐसा प्रोसीजर है जो आपका कराया जाता है जिससे अगर आपका हार्ट अगर पेशेंट का रुक गया है, ये कब कर देते हैं इसको, कार्डियक अरेस्ट की कंडीशन में। आपका करेक्ट आंसर है option number C. Next question, what are the symptoms of hypothermia, यानी कि आपसे हाइपोथर्मिया के सिम्टम पूछे हैं, आपको वर्ड पे ध्यान देना है हाइपोथर्मिया। तो फर्स्ट है आपका वार्म एंड स्वेटी, बी है आपका कोल्ड एंड स्वेटी, सी है आपका cold tired shivering and acting abnormally, D है आपका जस्ट वेरी स्वेटी। तो करेक्ट आंसर होगा हाइपोथर्मिया कहा गया है, टेम्परेचर कम होगा आपका, तो यहाँ पे पेशेंट कैसा फील करेगा, कोल्ड टायर्ड शिवरी फील करेगा वो। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। Next question, what do you do first when someone break an arm. किसी का अगर हाथ टूट गया है, ब्रेक हो गई उसकी आर्म, तो आप पहले क्या करोगे एज अ नर्सिंग पर्सनल, आपका पहला काम क्या होगा। तो फर्स्ट आपका ऑप्शन है put a plaster on it, आप प्लास्टर चढ़ा दोगे उस पर। बी है स्ट्रेच करोगे उसको, खींचोगे। सी है put the arm in a sling, और डी है आपका यूज एन एंटीसेप्टिक वाइप। तो देखो आपका आर्म ब्रेक हुआ है तो एंटीसेप्टिक तो लगाओगे ही नहीं आप वहाँ पर, ठीक है। नेक्स्ट है कि आपका जब किसी का भी आपका आर्म ब्रेक होता है, लेग ब्रेक होता है, कोई भी बोन ब्रेक होती है, तो उसको हम स्ट्रेच नहीं करते हैं। तो ये दो ऑप्शन आपके कट आउट यहाँ से। सी है आप, वो ए है आपका put a plaster on it, plaster चढ़ाओगे तो जैसे ही आर्म ब्रेक होता है तुरंत प्लास्टर नहीं चढ़ाते हैं उस पर कभी भी। तो आपका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है कि उस पर क्या रखेंगे, आर्म को स्लिंग पे रखेंगे।
Next question, casualty is also known as, casualty को और हम क्या कहते हैं? फर्स्ट है आपका पीडियाट्रिक डिपार्टमेंट, बी है आपका सर्जरी डिपार्टमेंट, सी है इमरजेंसी डिपार्टमेंट, डी है साइकेट्रिक डिपार्टमेंट। तो करेक्ट आंसर है इमरजेंसी डिपार्टमेंट, क्योंकि कैजुअल्टी का मीनिंग ही है इमरजेंसी, ठीक है। तो क्या होगा? Emergency department. Next question, trained nurses association of India was established in, इसको शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं T N A, T N A I, वो कब स्टैब्लिश हुआ था इंडिया में? तो आपका फर्स्ट है 1914, बी है 1908, सी है 1943, डी है 1956। स्टैब्लिश कब हुआ था? 1908 में। बहुत इंपॉर्टेंट है, टी एन ए आई के बारे में पता होना चाहिए आपको कि वो कब स्टैब्लिश हुआ था। Next question, a W H O publication on guide for school of nursing in India was published in. W H O की पब्लिकेशन थी guide for school of nursing India में, वो कब पब्लिश हुई? फर्स्ट है आपका 1987, बी है 1991, सी है 1965, डी है 1978। तो करेक्ट आंसर है 1965। तो आपसे कंडीशंस देके भी पूछ सकता है, आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन भी पूछ सकता है। तो यहाँ मेनली जो मैंने प्रैक्टिस करना है आपको वो सिचुएशन बेस्ड क्वेश्चन है कि आपका आर्म ब्रेक हो रहा है तो क्या करोगे, किसको कार्डियक अरेस्ट आ रहा है तब आप क्या करोगे, और ये क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ मैंने आपको कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस प्रैक्टिस कराए। आई होप कि आपको समझ आए होंगे, आपके लिए हेल्पफुल रहे होंगे। अगर आपको समझ आए हैं, ये लेक्चर आपके लिए हेल्पफुल रहा है तो प्लीज़ इसको लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करा करो, उनकी भी हेल्प हो जाएगी। और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलना, क्योंकि ये टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं डेली आपको क्वेश्चंस प्रैक्टिस करा रही हूँ पीसीबी, नर्सिंग एप्टीट्यूड, इंग्लिश के, तो प्लीज़ कंप्लीटली फॉलो करते रहो, अच्छे से प्रैक्टिस करते रहो, आपके एग्ज़ाम बहुत अच्छा होगा। और हाँ, कहीं भी कोई डाउट रहता है तो पूछ सकते हो कमेंट सेक्शन में, इंस्टाग्राम पे, टेलीग्राम पे। दोनों को ज्वाइन नहीं करा है अब तक तो प्लीज़ जाओ जा करके कर लो टेलीग्राम इंस्टाग्राम को ज्वाइन, क्योंकि वहाँ आप मुझसे डाउट पूछ सकते हो, अपने साथ के बच्चों से डिस्कशन कर सकते हो। तो thanks and have a nice day.